Hello, what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to host our React To Do app for free in Netlify. जी हाँ गाइस, तो आज का वीडियो सच में बहुत औसम है। फाइनली मैं आपको ये दिखाऊंगा कि ये जो वेबसाइट है आप इसको बिल्कुल फ्री में कैसे होस्ट कर सकते हो। एंड एक चीज़, एक चीज़ कुछ भी लिखने से पहले यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि ये परफेक्टली काम कर रहा है। एंड बेस्ट पार्ट दिखाऊँ मैं आपको गाइस, बस आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा इस जगह पे ये क्या दिख रहा है आपको, to do Thapa dot Netlify dot app. It means मैं इसको ऑलरेडी लाइव होस्ट कर चुका हूँ, वो भी बिल्कुल फ्री में। चाहो मैं इसको जितना भी रिफ्रेश चाहूँ करूँ या कुछ भी करूँ, डेटा ऑलवेज इधर ही रहेगा। इसको चाहे तो आप अपने मोबाइल एप्लीकेशन पे भी रख सकते हो, बुक मार्क करके रख सकते हो, जिससे आज के दिन आपको जो भी क्रिएट करना हो आप इस तरीके से लिख दो, स्टडी, एंटर हिट कर दो, ड्रिंक, इस तरीके से। तो आप इसको अगर पढ़ लिया तो टिक कर दो, अगर हो गया तो टिक कर लो। आप मतलब समझ लो लाइक आप अपना खुद का एक टू डू ऐप क्रिएट कर सकते हो, जो कि हम ऑलरेडी क्रिएट कर चुके हैं। अभी तक अगर आपने बाकी की प्रीवियस वीडियो को चेकआउट नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा। सो गाइस है ना कितना ज़्यादा ऑसम गाइस। इसको होस्ट करने से पहले मैं बताना चाहूँगा गाइस, Hostinger में मानसून सर्वर सेल स्टार्ट हो चुका है। ये अभी तक का सबसे लोएस्ट प्राइस है। इवन अगर आप चेकआउट करते हो तो मैंने जो परसों के दिन एक वीडियो अपलोड किया था मानसून सर्वर सेल, इस वीडियो को आप एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा, आपको पता चलेगा कि 2022-23 से सबसे ज़्यादा सस्ता इस बार 2024 में हुआ है। Free S S L, free domain, free A I website builder, बहुत कुछ आपको इसमें मिलने वाला है। So guys this is the best opportunity. And बताना चाहूँगा I have a special coupon code जहाँ पे अगर आप यूज़ करते हो Thapa seven, then you will get extra ten percent discount on existing discount. तो जो प्राइस ऑलरेडी है उसके ऊपर टेन परसेंट का और एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको मिल रहा है, तो और क्या चाहिए। तो गाइस लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड रही बात सर्वर क्या है, होस्टिंग क्या है, कैसे कनेक्ट करना है इनको, कैसे इसमें स्टैटिक वेबसाइट है, डायनेमिक वेबसाइट, चाहे वो पीएचपी हो, चाहे वो मन एप्लीकेशन हो, चाहे रिएक्ट हो, चाहे नोड हो, उन सबको कैसे होस्ट कर सकते हैं फ्री, इसमें एसएसएल सर्टिफिकेट कैसे ऐड कर सकते हैं, फ्री ईमेल कैसे गेट कर सकते हैं, सबके ऊपर मैं ऑलरेडी प्लेलिस्ट अपडेट कर चुका हूँ, तो इस प्लेलिस्ट को भी जरूर चेकआउट कीजिएगा, आपके सारे डाउट दूर हो जाएंगे। ऑलराइट गाइस, तो अब हम बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत ऑसम अपॉर्चुनिटी है। ऑलराइट गाइस, तो हम आगे हमारे वापस टू डू लिस्ट एप्लीकेशन पे, एंड इसको तो मैं बिल्कुल फ्री में होस्ट करके दिखाऊंगा, वो भी Netlify में। आप हर एक प्रोजेक्ट को फ्री में होस्ट नहीं कर सकते, there are many limitations. सबसे पहला लिमिटेशन यही है कि गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे आ, कि आ, ये Netlify डॉट ऐप आप कभी नहीं चाहोगे ऐसा, क्योंकि कोई भी वेबसाइट अगर आप मेरा देखोगे, you know Thapa technical dot shop पे आप जाते हो, here we have a complete, मेरे जितने यूट्यूब वीडियोस है सबका Source Code आपको यहाँ पे मिल जाएगा, आप खुद यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, है ना। सारा Source Code मिल जाएगा सिर्फ वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, बट वो तो आप जरूर बाई कीजिएगा, है ना, बहुत बेस्ट है। बट मेन फंडा ये है कि कभी भी कोई भी वेबसाइट होता तो वो अपना नाम है Thapa Technical डॉट शॉप, मेरा Thapa Technical डॉट कॉम भी है, बट यहाँ पे ये डोमेन मेरा to do Thapa dot com होना चाहिए था, ना कि to do Thapa dot Netlify dot app and ये डॉट ऐप रहेगा, कभी डॉट कॉम भी नहीं होगा। तो लिमिटेशन ये है but it's fine at least आप दुनिया को दिखा सकते हो अपना काम करके, है ना। एंड मेरे हिसाब से ये काम चलाओ तो है गाइस, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। तो कैसे होगा देखिए, आपको Netlify जो ये साइट इसको ओपन करना है। सो, इसको सबसे पहले तो आपको लॉगिन कर लेना है सिंपल, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं लॉगिन करना, चाहे तो आप गिटहब के थ्रू कीजिए या आप शायद नॉर्मल जीमेल के थ्रू कीजिए, बस कर लीजिए आप इसमें, ठीक है। एंड जब आप इसको इस तरीके से ऐड करते हो then we have this option, यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो ऐड न्यू साइट, ठीक है। इस पर आप क्लिक कीजिए या आप यहाँ पे साइट्स पे जा सकते हो। तो यहाँ पे अभी तक आपने जितने भी वेबसाइट को होस्ट कर रखा है सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। इवन मैंने देखो टू डू थापा भी जस्ट थोड़ी देर पहले होस्ट किया था। And here also we have this same option, यहाँ पे आप देख सकते हो ऐड न्यू साइट। सो इसके अंदर तीन ऑप्शंस होते हैं। डायरेक्ट हम एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट को इंपोर्ट कर सकते हैं, इट मीन्स मैंने गिटहब के थ्रू इसको इंटीग्रेट कर रखा है। आप एक न्यू टेम्पलेट स्टार्ट कर सकते हो या डिप्लॉय मैनुअली कर सकते हो। एंड आई गेस ये बहुत अभी ईजी रहेगा आपके लिए, ठीक है। तो हम डिप्लॉय मैनुअली पे जाएंगे। अब यहाँ पे आप कोई भी वेबसाइट उठा दो, चाहे वो आपका नॉर्मल एच टी एम एल का सिंगल एक फाइल हो, चाहे आपका एक पोर्टफोलियो का फाइल हो, आप उठा दो, यहाँ रख दो, आपका होस्ट, इतना ईजी। बट हमारा रिएक्ट एप्लीकेशन जो है वो तो गाइस एक स्टैटिक वेबसाइट ही है, but H T M L C S S के थ्रू तो नहीं किया हमने, उसको रिएक्ट के थ्रू की है। And React is all about your component, जिसके अंदर we have a J S X. And इसमें इतने सारे चीज़ें जो हमें तो चाहिए नहीं, ना ये मॉड्यूल्स फाइल, ना ये गिट इग्नोर, ना ये पैकेज फाइल, हमें तो सिर्फ ये कोड चाहिए। तो अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपको समझना कि जो ये आप कोड कर रहे हो ये आपका डेवलपमेंट वर्जन के लिए, बट जब आप होस्ट करोगे तो आपको प्रोडक्शन वर्जन चाहिए इस पर्टिकुलर कोड का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वो प्रोडक्शन कोड हमें चाहिए, उसके लिए हम क्या करते हैं, तो उसके लिए क्या करना है गाइस देख लीजिए। सबसे पहले तो आप अपने प्रोजेक्ट पे आइए, ठीक है, मैं प्रोजेक्ट पे आया। हेयर अगर आप नॉर्मल एन पी एम के थ्रू कर रहे हो देन आपको लिखना है N P M run and then build, and आपको एंटर हिट करना, आपका ये जो फोल्डर है जो बेसिकली आपका प्रोडक्शन वर्जन कोड है वो आपको मिल जाएगा। एंड ये ध्यान से देख लीजिए आप क्या लिखा मैंने, I mean N P M run and then build. फिलहाल हमने बर्न के थ्रू किया है, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, bun run and then build. आप देख सकते हो बहुत ईजी है, सिंपल सा है इतना, right, no problem. And the moment आप एंटर हिट करोगे तो आप देख सकते हो कि गाइस हमारा ये बिल्ड बन के आई मीन बिल्ड हो गया है। आप कुछ इस तरीके से देख पा रहे हो यहाँ पे। And the main thing is कि बाकी जगह पे अगर आप देखोगे है ना, विदाउट वीट अगर आप देखते तो शायद वहाँ पे आपको बिल्ड फोल्डर मिलता है, इसलिए इसका नाम भी बिल्ड था। बट हमें एक न्यू फोल्डर मिला है जिसका नाम है डिस्ट, एंड ये है आपका एक्चुअल स्टैटिक एसेट जिसको अब आप कहीं पे भी रख दो आपका होस्ट हो जाएगा, क्योंकि इसके अंदर आपके सारे डेटा, आप देखो index dot H T M L हमें मिल गया है। एसेट्स में आपको गाइस देखो आपका यहाँ पे जे एस एक्स का होगा, यहाँ पे आपका सी एस एस। बेसिकली ये डिस्ट फोल्डर वो आपका प्रोडक्शन वर्जन वाला कोड है जो आप होस्ट करोगे एक्चुअल में। तो कुछ नहीं करना है, यहाँ पे मुझे जाना है ब्राउज टू अपलोड वाले फाइल पे। अभी जस्ट मैंने जो डिस्ट फोल्डर क्रिएट की है वो मुझे यहाँ पे अपलोड करना है, सिंपल। सो गाइस आप देख सकते हो कि मैं यहाँ पे मेरे एप्लीकेशन पे आ चुका हूँ रिएक्ट टू डू, एंड यहाँ पे I have this dist folder.
आप देख सकते हो यहाँ पे I have this dist folder, तो इसको मैं क्लिक कर रहा हूँ। दिस इज इट। मैंने वन टाइम क्लिक की, उसके अंदर आया, एंड देन मैं अपलोड पे क्लिक कर दे रहा हूँ। बता रहा फोर फाइल से अपलोड करना चाहोगे, मैंने बोला यस मुझे करना है। एंड यार this is it. So guys, so guys आप देख सकते हो कितनी ईजिली हमारा ये like within a few seconds आपका ये वेबसाइट जो है लाइव हो चुका है। कितना ईजी था, राइट। तो यहाँ पे आप प्रीव्यू करके देख सकते हो, तो प्रीव्यू करोगे तो आपको दिखाई दे रहा है परफेक्ट। यहाँ पे we have, uh, on the left hand side, अगर आप देखोगे एक second, here we have a site configuration and then here we have this site overview, ठीक है। तो साइट ओवरव्यू पे आप जाइए तो आपको पता चलेगा कि आपका वेबसाइट जो बना है उसका नाम कुछ तो भी ये है अजीब सा, ये बहुत अजीब सा नाम है आपको, ठीक है। ये जो दिख रहा है ये आपका नाम है, बट ये नाम मुझे नहीं चाहिए। तो एटलीस्ट एक गुड पार्ट ये है कि we can change the name. तो उसके लिए क्या करना है, ये साइट कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे भी है एंड हेयर ऑल्सो। तो साइट कॉन्फ़िगरेशन पे आप आइए, बॉटम पे आप देखोगे साइट इन्फॉर्मेशन है जहाँ पे आप चेंज साइट नेम, तो इसको आप हटा के थापा टू डू ये कर देता हूँ। एंड यार थापा टू डू मेरा काम हो गया है। And now you can see my new, uh, U R L Thapa to do dot Netlify dot app. इस पर अगर मैं क्लिक करूंगा एंड बूम गाइस सी, तो आप देख सकते हो सेम साइट को आप मल्टीपल टाइम्स होस्ट कर सकते हो, क्योंकि स्टार्टिंग में मैंने होस्ट जो की थी वो ऑलरेडी लाइव है यहाँ पे भी टू डू थापा, एंड अभी रिसेंटली आपके सामने मैंने होस्ट कर दी जिसका नाम है थापा टू डू। एंड यहाँ पे भी, अ, एप्पल मैंगो है ना, अब मैं इसको चेक अनचेक कर सकता हूँ, डिलीट कर सकता हूँ, रिफ्रेश करने पे यहीं पे रहेगा। And boom guys see. So guys कैसा लगा था ना, कितना ज़्यादा ऑसम एंड कितनी इजीली हमने इसको लाइव होस्ट कर दिया, वो भी बिल्कुल फ्री में। But there are many limitation जो आपको बहुत आगे जाके पता चलने वाला है। बट फिलहाल अभी ये कह सकते हो कि हमारा काम चलाओ, दुनिया को साथ शेयर करना है, उसके लिए परफेक्ट है Netlify. बट गाइस जैसे कि बता चुका हूँ कि अभी Hostinger में सर्वर सेल चल रहा है, लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। THAPA7 कूपन कोड ऐड करना बिल्कुल मत भूलिएगा एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट के लिए, क्योंकि हमारा जो फाइनल प्रोजेक्ट होगा रिएक्ट का एकदम एंड में, मैं Hostinger का जो बीपीएस होस्टिंग है उसमें उसको होस्ट करने वाला हूँ, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। And already BPS setup and all के ऊपर वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट एंड दैट इज़ कि गाइस इस प्रोजेक्ट के लिए मैंने स्पेसिफिक एक अलग ही रिएक्ट प्रोजेक्ट बनाया एंड उसमें टू डू कोड जो है मैंने कॉपी पेस्ट कर दिया और कुछ नहीं किया, खाली कॉपी पेस्ट करके फिर इसको मैंने लाइव होस्ट किया है, ठीक है। बस आप इतना समझ लीजिएगा, क्योंकि उसमें हमने बहुत सारे प्रोजेक्ट बना रखे थे, मैंने एक अलग बना दिया। कितनी ईजी है, खाली टू डू एप्लीकेशन, इसके अंदर कुछ भी नहीं है। तो या गाइस दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। किसी को कोई भी प्रॉब्लम आ रहा तो let me know in the comment section, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। सो गाइस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.